Hey guys and welcome back to another episode of football daily और आज के एपिसोड में हम लोग चार चीजों पर बात करने वाले सबसे पहले रियाल मेडिट की कमबैक पर बात करेंगे उसके बाद हम लोग बात करेंगे यहाँ पर क्या एरिट टन है की जॉब खतरे में है same goes for opportunity नो उसके बाद हम लोग बात करेंगे चल शिट के बारे में और इसी के साथ हम लोग बात करेंगे यहाँ पर नेमार की sustained injury तो वह यहाँ पर सबसे पहले नेमार की बात कर लेते हैं अब तुमको पता हैं कि यहाँ पर अलहिलाल का जो performance चल रहा है उसमें यहाँ पर नेमार का जो डेब्विव है उसके तड़के के साथ ही कही ने की साओधी लीग इस समय बढ़िया चल रही है उसमें कोई दिक्कत नहीं है लेकिन ऐसे में यहाँ पर नेमार के कोच ने वो खबर सुना दी जिस चीज के लिए फैंस आवमेशा से ह लगफूल रहते हैं और वो यह है कि नेमार अपनी इंजरी को लेके कब तक कही न के प्रोन रहने वाला है कब तक बल्नरेबल रहेगा अब ऐसे में यहाँ पर अलिलाल के मैनेजर ने यह कहा है कि देखो नेमार को को कोई लॉंग टम इंजरी नहीं हुए है बस उसको तोड तो इस चक्कर में कही न कि वो नेमार को लेके शॉट टम बताए जा रहे है कि अगले मैश में नहीं खेलेगा उसके बात खेलेगा लेकिन बात यहाँ पर ही हो सकती है कि शायद से अलेलाल हमसे कुछ न कुछ चुपा रहा हो कि नेमार अभी एक मैश के लें जड़ है लेकि साओधी लीग में वापिस आये तो यहाँ पर करीम बंजिवा ने अपने इंटर्वी में यह चीज का कि अगर सही बाता हूं तो साओधी लीग इस ऑन दे रूट तो बिकम दे बेस्ट लीग इन दे वर्ल्ड क्रिस्टियान और नाल्ड टॉप फाई की बात कर रहे थे करीम में बंजिवा टॉप पे ही चले गए खेर वो अलग बात है आई तिंग वो उनको कहना ही पड़ेगा अगर प्यार की बात करे तो खेर इसी की अपनी यहां पर दो तीन पॉइंट की बड़त भी दे रखी है यहां पर क्या चीज सबसे जादा बढ़िया लगी मेरे को देखो सबसे पहली चीज तो मेरे को यह लग रहे है कि अपन लोग रिजल्ट को ग्राइंड कर रहे हैं हम कईना की जो एक तरीका होता है नहीं से ब गहल ही जाएगा रियाल मेरे की केस में यहां आप कह नहीं सकते हैं रियाल मेरे हर एक मैच में उस तरीके से उतरती है या फिर मैं कहूं कि situation में इस पूरे campaign में अपने जितने भी call concede करने सारे 10 या 15 मिट के अंदर अंदर आ गए ऐसे मैं आप कह सकते हूं कि रियाल मेरे जि mark से खेल के यहां पर चीजों को grind करना होता है at the very moment यह कब तक हो सकता है मेरे को नहीं पता क्या आप इसको पंदरा गेम तक extend कर सकते हो नहीं पता लेकिन at least आपने पांच गेम में यह करा है उसके लिए मैं इस पूरे squad को यहां पर कही नहीं किसकी तारीफ करना चाहूंगा इस समय आप गोल स्ट्रगल करोगे यहां पर गोल स्कूर करने में आप कितना ही कर लो जो आपको 25 गोल से जादे तो बिल्कुल भी नहीं दे सकता 25 भी कह रहा हूं लेकिन आप यहां पर यह भी मानके चलो कि बेलिंगम भी आपको 15-20 की रेंज में गोल देगा और अकेला य यहां पर कैमपें में 25 से 20-25 गोल ते और उसके उपर से करीम बेंजिमा की बात करें तो 30 से 40 गोल तो उसके भी ते तो उसको आप कैसे रेप्लिकेट करोगे यह नहीं यहां पर अभी तक कार्डो ने ढूंड पाया है और नहीं स्कूर्ड में से कोई ऐसा निकल क्या है जो क कि आपको आउट ओफ नोवेर 15 या 20 गोल दे सके नहीं ब्रहिम दियास का भी लग रहा है अब यह आर्दा गुलर को हमको पता नहीं है जो जेलू कि हमने बात करी विनिसियस एक ऐसा प्लेयर है जो कि आपको उस चीज से निकाल सकता है लेकिन यह तो गोल स्कोरिंग की बात गोल बचाने की बात का ही अब देखो अगर पिछले गेम की बात करें तो हमने यह पर दो क्लीन शीट रखी और तीम में हमने कंसीड किया है लेकिन पॉइंट यहां पर यह है कि जितने गोल हम यहां पर मार रहे हैं उतने ही गोल खाने की चांसिस भी तो लग रहे हैं अगर अगर कल रियाल सुसिडार्ट की गेम की बात करें तो उन्होंने नहीं सिर्फ एक अच्छा पोजेशन गेम हमको दिखाया बलकि उन्हें प्रेस करते करते के साथ ही काफी सारे शूट्स भी लिए और कूबो की मैं बात करूँ तो कूबो ने तो जो ब्रेकडांस करवाया यहा मैच कर आए कोई सी भी टीम सामने खेल रहे हैं लेकिर आपने शॉट्स फेस किये हैं आपने यहाँ पर गोल कंसीड के चांसिज लिए हैं तो प्रॉब्लम यहाँ पर यह कि आप इस समय किस चीज में जादा स्ट्रगल कर रहे हैं तो सामने वाले को डिफेंस को तोड़ने क या फिर अपने डिफेंस को तूटने से बचाने के लिए हैं तो यहाँ पर मैं को लगता है कि सबसे जादा पॉइंट्स कटने चीए हैं अगर हम छोटे छोटे-छोटे की बात करें इस गेम को लेके तो सबसे पहले अगर मैं रियाल सोसिडार्ट की बात करूँ बहुत अगर मैं इनके लागि इन्होंने जिस तरीके से यहाँ पर रियाल मरी को काउंटर किया था अल्मोस सक्सफुल हो गए थे जैसे यहाँ पर मैंने पहले में देखा कि फ्रांगार्सिया विट दे रहा है हमको बहुत उपर चड़ा हुआ है तो कारवाल यहाँ पर इंसाइड है यहाँ पर कि कूबो को अगर आप वाइड रखोगे सबसे पहले उसको स्पेस मिलेगा उसको टाइम मिलेगा जो कि उसको चेगे और वन वी वन में यहाँ पर ठुकेगी रियाल मरीट विकास काउंटर पर पड़ेगा साथ ही यहाँ पर उन्होंने इस चीज का भी फायद यहाँ पर मरीनो की बात करें या फिर जूबी मंडी की बात करें एक नमबर एट जो कि कूबा के साथ पेर अप करेगा जिससे अगेन ओवरलोड हमारे उसमें पढ़ जाएगा फर्स्टाफ में तो हम बहुत जादा स्ट्रगल करे थे सेकिंड हाफ में हमने चीजों को जिसको हम कहते हैं पास पर्स डिवेंसिव एक्शन यानि कि सामने वाली टीम को आप कितने पासे इसकंडे दे रहो उससे पहले आप चीन लेते हो वो भी मेरे क्याद से आपर 14-15 के आसपास होगा जो कि बहुत जादा है लाइक लजिट अगर आपका हाई प्रेस अच्छा ह लगी कि आपने फ्रांगार्से के horizontal game पे ध्यान नहीं दिया फ्रांगार्से को आप ऐसे नहीं यूज कर सकते कि वह बॉल लेगा वापिस से recycle करेगा और possession के साथ खिलता रहेगा फ्रांगार्से के पास explosive नैसे pace है वह आगे बढ़ेगा और वहाँ से वह cross डालेगा वो cross की ज दो चीज अच्छी करें सबसे पहले तो मैंने clear-cut angle रखा कि फ्रांगार्से को आगे खेलना है तो खेलना है कारवाल देख लेगा दूसरी चीज हमने यह भी रखा कि ठीक है फ्रांगार्सिया और कामविंगा की position को बनाओ जिससे कामविंगा के पास इतले इसाम है कि इतने penalty box attack की बात करें तो बैलिंगम मी था और जोजलु की था दूसरा गोल देखो आप इतना यादा simple था बट इतना effective था मैं तो मज़ा आ गया because जोजेलु का best निकालना that's the point जोजेलु का best निकालना सबसे ज़्यादा जरूरी है और कैसे निकालोगे आप best यही है कि आप penalty box को attacker होगे और अगर आप इंशालला cross खेलने वाले हो तो यह make sure कर लो कि आप जोजेलु के साथ एक और उनची और उसमें बेलिंगम से अच्छा कोई ने क्योंकि दोनों ही लंबे कदगाटी वाले हैं दोनों ही defenders को draw कर सकते हैं और जोजेलु के पास header ability है यह उसकी सबसे ability मैं कहूंगा उसके अलावा आप कितना ही जोजेलु पर expect कर लो वो नहीं खेल पाएगा there is a reason why at the 33 years of age he was a striker at espanyol यह हमको मानना पड़ेगा क्यार में को Bellingham के regarding में चीज कहना है अफकोर्स इसका record तूट गया पर but again उसका game मेरे को बहुत प्यारा लगा sodas मेरे को वलवर दे गेम बहुत प्यारा लगा इसी के जाते हैं आप बात करते हैं चल्सी पर चल्सी को सबस्टाइब कहां देने चीए आई चल्सी को आप नंबर दे सकते हो because they have lack of experience आप देखो उनके कितने ही तमाम ऐसे प्लेयर्स हैं जिनके पास European experience ही नहीं है मुद्रिक के पास नहीं है बहुत सारे ऐसे प्लेयर्स है जिनके पास European experience नहीं एतना Premier लीग experience यह छोड़ी दो यहां पर जिनके पास बहुत थारो European proven players होते हैं वह Premier League में आके फेल आते तो यह Chelsea तो बहुती खराब है साथ यह आप देखो कि जब आपका एक player ऐसा होता तो उसको time ची होता है दो player ऐसे होता है उसको time ची होता लेकि जब के चार-पाँच player एक साथ एक इट ship में भुखेड देते हो तो भज़ाण मस्ती और कुछ नहीं होता अच्छा पोचिटीनो को भी इन को दोड़ाई की बात नहीं है सबसे जदा नमबर कहा गटेंगे तो सबसे जदा नमबर कटेंगे manager के अब देखो पॉचिटीनों को जहां मैं कह रहा हूँ कि ठीक है बहुत बेकार हालत में क्लब को लिया है बहुत बेकार स्थिती चल रही है इस समय लेकिन क्या वो कह सकता है कि यहाँ पर लाइक इस समय वो पूरे प्लाटफॉर्म दे रहा है वो बेसिस दे रहा है जहां पर क्लब के प्लेयर्स अपना यहां पर बेच निकाल सके हैं तो यहां पर मैं लगता है कि Chelsea है कि जितना individual billions पर केलने की कुशिश करेगी उतना पिटेगी चुकि individual billions के मामले में सबसे ठुकी हुई चल रहे है Chelsea चाहे निकलोस जैक्सन की बात कर लो चाहे अब स्टोलिंग की बात कर लो चाहे अब या मुद्रिक की बात कर लो आप individual billions पे इस point of time पे तो कते ही नहीं बैट कर सकते हैं आपको चीए एक cultural एक बटन आपको चीए एक environmental structure एक collective goal होना चीए एक set of tactics होनी चीए किस तरीके से खेलना है किस तरीके से नहीं खेलना है उस तरीके सीन होना चीए और वहां से फिर आप build-up करोगे वो चीज अभी Chelsea में दिखी नहीं दिख रहा है इन possession काफी lazy में कौँगा काफी out of ideas में कौँगा और out of ideas आला point तो बहुत ही जादा surprising होना चीए because they have ends of ununders ends of ununders के passing map देख रहा था ठीक है बहुत लोग कहीं है कि progressive pass है बढ़िया है खलता लेकिर उस progressive pass का क्या फाइदा अगर आप सामने वाले के penalty box को penetrate नहीं कर पा रहे हो अगर आप उनके last line of defense को penetrate नहीं कर पा रहे हो और यह चीज़ थोड़ी थोड़ी एंजो के game style पर depend करती है क्योंकि यहाँ पर Pochettino ने इसको deploy कर रखा है अगर Pochettino जिस तरीके से एंजो को use करेगा वो तो उस तरीके से output देगा and this is very very concerning क्योंकि आपकी टीम यहाँ पर creativity में 0 है और यहीं पर एंकुंकु की absence बहुत खलेगी निकुलास जैक्सन की बात करें भाई वो क्या ही खेल रहा था मतलब यार उस पर कैसे मैं serious हो जाओ भाई ने stinker का भी ultra pro max version दिखाया था मुको लेकि निकुलास जैक्सन का point यहाँ पर यह कि बंदा वाली कितना गंदा game खेले लेकिन अगर वो गोल convert कर रहा है जोजेलू की म पर उसका moral भी डाउन हो रहा है अचा है यहाँ पर अगर manager के perspective से बात करें तो उसको पता है कि एंकुंकु का आने के बाद निकुलास जैक्सन को मदद मिलेगी उसको यह भी पता ही current setup में कोई एंकुंकु इसके निकुलास जैक्सन के लिए create ही नहीं कर रहा ठीक है तो वहा possible 15 point में से 5 point आपने लिए तो आपने कहीना के खराब रहें लेकिन यहाँ से तो match भाई toughy रहेंगे और हारना फिर deserve करके चलो मैंको रखता है कि experience player के साथ इतने young player में invest करने के साथ inconsistency तो दावत में आती है दहेज में आएगी तो यहाँ पर तो आप कुछ भी नहीं कर सकते players ऐसे होंगे जो की चलेंगे जो की नहीं चलेंगे positives की बात करूं मुद्रिक में वो raw potential है लेकिन again मैंने कह रहा हूँ raw potential है किस तरीके से develop करते हूँ यह पॉच्टिनों में जिडान का दे रहा था कि जिडान और Real Madrid इस तरीके से होई थे भाई ठीक है लेकिन जिडान ने तोड़ना स्टार्ट किया था अपने पहले शुरुवात यह अगर आप stats देखोगे but still अगर कह रहा है कि जिडान को भी time लगा था तो बना दियो पिर इन मेंसे किसी player को जिड पर बनमत ऐसी टीम लग रही थी जो कि like confident front foot पर खेलने वाली of course they were their low block में थे और Chelsea बहुत डॉमिनेटिंग वी थी at time soon ने वही वाली बक्चू दी उनकी कि यहां पर chances को convert नहीं कर रहे थे लेकिन वही वाली चीज हो गई कि यहां पर जो बनमत को जैसे से आप game आगे बढ़ रहता उनको confluence आता last of course वह home पर भी खेल ले लेकिन Chelsea डर सी गई थी ऐसा लगा था Chelsea थक गई Chelsea भागा नहीं जा रहा जो कि point नहीं हो न अच्यार पॉचिटिनों के किसी भी टीम का कभी तक यह style रहा भी नहीं है कि they are looking tired but लग रहा है and I think this is what Chelsea को आने वाली time में चीज़े चेंज करनी पड़ेगी इसका एक नुकसान यह है of course profit यह कि long term जाएगा नुकसान यह है कि बहुत पॉइंस करने वाले हो सवाल यह होता है कि क्या यहाँ पर पॉचिटिनों की जॉब खत्रेवा कैसे समझ में नहीं आता मतलब जो यह सवाल पूछते हैं उनसे बस एक पूचिए इसका आंसर दियो भई खुद ही दे आंसर हाथ तो क्या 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 करेगा तरको लगा दे तू बंजा मैनेजर तू कर ले ठीक पॉचिटिनों पर सवाल खड़े करना it's a must thing right now but that should be the end सवाल पूछले आप निकल ले यह क्या बात हुए सेम को सवार्ट टैनेक टैनेक की जो खत्रे में जैसे काफी रिपोर्ट से जा कौन है जो मैंचेस्टिन है को टैनेक से साही समा सकता है कौन है कौन सा मैनेजर नगल्समन गुत्ती थपेड़ लेगा उसकी राश्वड की पहले मै जो फिर गिव रम टाइम मैं तो अंसलोटी के भी सवाल मैं तो बता नहीं कब्से अजर्याल पार नहीं क्या करना है क्या करना नहीं करना थीस मैंजर्स और इनको टिये टाइम इंप्लेमेंट करने का आप पर हम एज फुटबाल फैन सब पर पूरा राइट है कि हम सवाल पूछ सकते हम यहां पर चीज़ों को पॉइंट आउट कर सकते हैं लेकिन वेल इट कमस्ट यहां पर यह वाली चीज आते हैं कि यार सैक कर दो तब पता जाए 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 आपको इसी तरह फुटबाल स्रेट एक्स्लूजिव कॉंटेंट जाल में तब तक के लिए स्टेट्यू स्टेट्यू सेफ एफ एड़ इन नेक्स एपिसोड